कैसे हैं आप सभी और पढ़ाई कैसी चल रही है आप सभी के मैं निर्वे सर स्वागत करता हूँ आप सभी का चेविय में किर्वी में दोस्तों आज का ये लिक्चर वीडियो डेटर इर आउट सराउंटिंग्स के एक टॉपिक है डिफ्यूजन उसके बारे में जानेंगे सम इमीद करता हूँ आप सभी घर पर बिना हातास और निरास होते हुए एक अच्छी लेबल की पढ़ाई कर रहे होंगे और इस लोगडाउन का भरकूर इस्तमाल कर रहे होंगी और कहीं भी प्रोब्लेम होती है किसी भी टॉपिक में तो आप कोमेंट्स बोक्स में कोमेंट् आपको उस टॉपिक के रिगारी कोई भी टाउ टोप के लिए रोजा है चलते हैं और डिफ्यूजन के बारे में जानने समझने का कोशिस करते हैं अगर बात किया जाए डिफ्यूजन का तो डिफ्यूजन का मतलब होता है कि अलग-अलग पड़कार के पार्टिकल्स हैं जहां से समझने कोशिस किजिएगा अब प्रोसेस ऑफ मिक्सिंग टू डिफ्यूजन का मतलब क्या होगा अलग-अलग पड़कार के पार्टिकल्स हैं इसी भी मेटर के या उसको क्या कि अब मिला गी मिलाने का प्रोसेस होता है उस इस प्रोसेस के तुरूब मिल रहा है मिक्सिंग ओघा है अलग-अलग पड़कार के पार्टिकल्स उसको उस प्रोसेस को क्या वोलते है रहा है मिल गया अब ये मिल गया पूरे प्रोसेस एक तो मिक्सिंग होगे वाडर और इंक का मैंने डालाक्त कि यहां पर कैसे मिक्सिंग हो रहा है इस प्रोसेस को हम डिफ्यूजन बोलते हैं आप देखिए सेकेंड पॉइंट को समझने के कुछिस करते हैं डिफ्यूजन बिकांस फास्टर ऑन हीटिंग आप किसी भी सबस्टेंस को या मेटर को आप जब हीट करते हैं और उसमें अलग अधिक एनर्जी क्रियेट होता है और आसानी से यह जो है डिफ्यूजन की जो प्रोसेस होता है वो जो जो दी संपन हो जाता है और पॉइंट को समझने का कोशिस करते हैं डिफ्यूजन इस प्रोपर्टी ओफ मेटर इस बेस ओन दमोशन अफ पोशन अफ इस पार्टिकल य यानि कोई भी मेटर है उसके जो पार्टिकल चीज तरीके से मुवमेंट कर रहे हैं उस तरीके से डिफ्यूजन जो होगा वो संपन होगा जैसे मान के चली मैंने एक्जांपल के तुरू आपको एक समझाने के कोशिस करता हूं यह मेरे पास एक परकार की सूगर और वाटर कर दो आपको एक साथ कमबाइन करने लोगा कुछी समय के बाद सूगर जो है वाटर के साथ मिल जाएगा यानि क्या हुआ कि सूगर और वाटर के पार्टिकल उस कंडिशन में आ जाएगे मुवमेंट के तर्म में आ जाएगे जिससे वह असानी तरीके से मिल जाते हैं तो जाएगे में शितनी विच्ट ही जाएगे यह मूवमेंट के तर्म में आ जा है कि कोई भी मेंटर है और उस में जब्सक्राइए जो भी पार्टिकल सोगे वह हमेंचा मिंगें के तर्म में को दोते हैं इसमझ में आ रहा है चलिए यह समझ में आ गया होगा आप लोग को अब चलते हैं next topic next topic को भी समझने का कोशिश करते हैं कि ढ़रा क्या हिएक को की सब्सक्राइब लिकविय कैसे संपन होता है अगे के बारी-बारी से मूल जानेंगे समझेंगे और सि התी आगर बात किया जाए डिफूड इन अब आश्ड़ियों उन पहुता है अद्सक्तर क्रफिन क्यों कि शॉलिड के जोभी क्हों होते हैं हो कि भ से काफी ज़्यादा अगर बात करें तो आप देखिए एक्जामपल से समझने के कोशिश किजिएगा आप चौक से कुछ बलेक पोड पर लिखते हैं आप पिटा दिये तो वह तुरंद मिट जाता है जिसकि आप कुछ समय के बाद मिटाते हैं तो मिटाने में जो है काफी ज्यादा प्लाई करना होता है यानि यहने का मतलब कि चौक का जो पार्टिकल से बलेक बोड के पार्टि को मेटल कोई भी तो मेटल भॉक हो जाते हैं किसके तुरू होते हैं तो यहां आपके डिफ्यूजन इस वाली रेस्टेट सब्सक्राइब चलते हैं उसको भी समेंचने का कॉसिश करते हैं गैस की तुल्ला में अगर बात किया जाए तो लिक्वीड जो है सोलोड होता है और गैस में जो डिफ्यूजन होता है काफी फास्ट होता है समझने का कुछिस कीजिएगा देखिए अगर बात किया जाए समझने कि फ्यूजन देखिट वाटर्य की तूल्न में जो काफी सुलो होता है आप अम अरष्योजन होता है जैसे अब मेरे पास मेरे ग्जांपलियाता दें आपको पहले इसके इसको मने शगय बेकर वाला एक्जांपल कि आप침 असानी से एक यूप आशानी से जो इसमें काफी ज्यादा फास्ट होता है डिफूजन इन वहरी फास्ट इस बीकोज पार्टिकल्स बेरी क्यों कि वह पार्टिकल्स होते हैं वह असानी से क्या होते हैं वह हमेसा मुव करते रहते हैं असानी तरीके से मुव करते रहते हैं जिसे कारण डिफूजन जो है इसमें काफी ज्यादा जंदी संपन होता है और तुरंट पूरे इंवार्मेंट पर ये भैल जाता है एक जामपल में ले सकते हैं एसमेल और पर्फूर्म हो रहते हैं रहते हैं इसकर बोसे स करें जकते है उतनार जाता है यह चीज आपको समझ में आ रहा होगा और समझ गए होगे और इस वीडियो में जो भी टॉपिक आपको समझाया गया हो आप अच्छे तरीके से इसको समयने का कोशिस किजिएगा फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आप एक ने टॉपिक के साथ थेंक्यू फोर वाचिंग इस वीडियो